हाई बिटिफल एंजल्स वेलकम तो डिवाइन फैमली मेरा नाम रेनु है और मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग खुश होंगे, सुखी होंगे और अपनी ब्लेसिंग्स में मुझे और सब को शामिल कर रहे होंगे ताकि आपकी अबंडन्स सौग उना बढ़ कर आप तक पहुँचे सबसे पहले हैपी बर्डे एंड हैपी अनवर्सरी तो आल अप यू जो भी आज सेलिब्रेट कर रहे हैं में गौड ब्लेस्ट वेल्ट सक्सेस और हैपिनेस तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग इस रीडिंग में आज एनरजी चेक होगा कृष्णा के मैसेज, पॉजिटिव अफर्मेशन और मिर्कल मैसेज भी होगा तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ओवराल कलेक्टिव इनरजी कैसी होने वली है आज के लिए तो उसके लिए काड़ है कीप मी इन यूर थार्ट्स तो आज आपको डीवाइन के साथ connected रहना है पीस में रहना है और डीवाइन के साथ connected रहना है यह आपकी collective इनरजी है जिसके उपर आपको फोकस करना है आज नेक्स चलते हैं consciousness और यह है queen of water के साथ आज आप 3D, 4D, 5D, 3D में तो आप सावारी है 4D और 5D से connect कर सकते हैं क्योंकि Queen of Water आज आप Divine Feminine Energy से बहुत strongly connect कर रहे हो बहुत सारे messages dream के थूँ आपकी meditation के थूँ बहुत सारे messages आ सकते हैं आपको psychically आप बहुत सारे messages pick कर रहे हो intuitively बहुत सारे messages आ रहे हैं क्योंकि जो Queen of Water होती है बहुत जादा intuitive होती है तो इस intuition को आप तभी सुन सकते हैं अगर आप Divine के साथ connect करें और peace में रहें ताकि आपकी ego या mind की जो thoughts है वो जो है overtake ना कर जाएं तो कहीं न कहीं connect कीजिए Divine के साथ ताकि ये messages आप बहुत सारे receive कर सको next है आपर crown chakra 10 of water के साथ जो ये बताता है कि आज आपकी crown chakra कहीं न कहीं टिंगलिंग हो सकती है headache हो सकता है आपकी crown chakra आपका हील हो रहा है और बहुत सारे आपको आज कहीं न कहीं अपने parents energy parents के साथ interaction या बच्चों के साथ interaction positive interaction हो सकती है जिससे आपको बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होगी 10 of water के साथ बहुत ज़्यादा emotional fulfillment है या कोई ऐसी news आ सकती है या कुछ ऐसा आपको सुनने को मिल सकता है जो आपको बहुत ज़्यादा खुश कर जाएगा last one है discernment eight of earth के साथ यहाँ पर है आपको heart chakra की energy से जोड़ना है यानि की बहुत ज़्यादा compassionate रहना है जो भी आप करना चाते हैं जो भी आपका दिल करेगा आज करने को books read करने को search करने को spiritual videos watch करने को जो भी आपका दिल करेगा आज कीजिए क्योंकि आपको बहुत कोई important information आपको मिलने वाली है तो जो भी आपका resources है knowledge के resources है अगर आप उनके साथ connect करोगे तो आज कहीं न कहीं आपको कोई न कोई important message मिल सकता है important information जो आपकी help कर सकती है या आप के कोई question का answer हो सकता है तो यहाँ पर overall energy बहुत beautiful energy है क्योंकि यहाँ पर consciousness की energy है crown chakra open हो रहा है tan of water की energy है divine feminine strongly divine feminine energy के साथ जुड़ रहे हो तो आज peace में जाए है divine से connect कीजिए isolate कीजिए books read कीजिए research कीजिए जो भी आप बहुत जादा spiritual energy है आज आज कृष्णा का बहुत beautiful message है keep me in your thoughts तो जो भी कुछ करते रहे करते रहे जो भी आपके काम है responsibilities है लेकिन एक connection divine के साथ जरूर बना के रखें आज तो अब continue करते हैं आज की affirmation से आज की affirmation है I am grateful for the abundance of strength that radiates throughout my entire body तो यह strength यह energy जो है आपको spiritual energy जिसको आप resource की energy को जो आप connect कर रहे हो यहाँ पर वो energy आपको strength देगी यह divine की energy को आप channel कर रहे हो resource की energy को चैनल कर रहे हो 4D, 5D से connect कर रहे हो आपको dreams, vivid dream भी आ सकते हैं आज जो psychic dreams होते हैं कि आपके आने वाली life में आपको क्या देखने को मिल सकता है वो messages भी आपको मिल सकते हैं तो next चलते हैं यहाँ पर आपके लिए Krishna का healing message क्या है वो देख लेते हैं The final and only act of healing is to accept that there is nothing wrong with you यहाँ पर acceptance है खुद की acceptance है अगर आपका divine के साथ जुडने को, peace में जाने को यह सब दिल कर रहा है तो ऐसा ना समझे कि आपके साथ कुछ wrong है अपने आपको time दीजिए आप बहुत ज़्यादा spiritual हो बहुत सारे messages receive कर रहे हो उसको अपके मन का बहम नहीं है वो actual में आप यह divine के तरफ से बहुत सारे intuitively messages pick कर रहे हो because आप बहुत spiritually connected हो और देख लेते हैं आपका favorite miracle of the day message यह है moon stone जो बिल्कुल moon जैसा ही लगता है बहुत beautiful stone है आज आपकी कोई wish पूरी हो सकती है जाहे आपकी कोई wish छोटी है या बहुत बड़ी है कुछ नया start करना चाहते हैं या कोई project पे काम कर रहे हैं कोई business idea आ सकता है आपको जो भी आपकी wish है वो कोई आपकी एक wish आज पूरी होने वाली है यह miracle of the day message है तो please मुझे comment section में जुरूर बताएं कि आपके कौन सी wish आज पूरी हुई है इसलिए यहाँ पे 10 of cup का भी card है जो यह बताता है कि आप बहुत जादा खुश फील करने वाले हो क्योंकि आप लोग शाद manifest कर रहे हो क्योंकि full moon के साथ यह moon की energy के साथ शाद आप काम कर रहे हो manifest कर रहे हो law of action यह law of action को use कर रहे हो तो definitely आज आपकी कोई न कोई wish पूरी हो सकती है तो यह थी आज की reading thank you thank you thank you so much for watching and have a good day thank you and bye for now